विजय नाम का एक सरल और मेहनती व्यक्ति था। वह एक छोटे से गांव में रहता था और अपनी छोटी सी खेती से अपने परिवार का पेट पालता था। एक दिन उसकी सारी फसलें बेमौसम बारिश से नष्ट हो गईं। वह निराश और असहाय महसूस कर रहा था। उसे लगा कि उसकी मेहनत बेकार चली गई और विधि का विधान उसके साथ अन्याय कर रहा है। विजय का मन बेचैन था। उसके परिवार की स्थिति दयनीय हो चुकी थी और उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आगे क्या करे। विजय ने अपने जीवन में पहली बार भाग्य को कोसना शुरू कर दिया। विजय ने कई लोगों से मदद मांगी, लेकिन किसी ने उसकी समस्याओं को गंभीरता से नहीं लिया। उसे लगा कि पूरी दुनिया ने उसे छोड़ दिया है। उसके मन में सवाल उठने लगे, क्या मेरी किस्मत में ही दुख और हार लिखी है? क्या मैं इस परेशानी से कभी बाहर नहीं आ पाऊंगा? उसे गांव के बड़े बुजुर्गों से पता चला कि उसके जीवन की इस कठिनाई का कारण विधि का विधान है, जिसे कोई भी इंसान नहीं बदल सकता। यह सुनकर वह और भी अधिक व्यथित हो गया। एक दिन जब विजय अपने खेत के किनारे बैठा अपनी किस्मत को कोस रहा था, तभी एक वृद्ध संत उस रास्ते से गुजरे। उन्होंने विजय को देखा और उसकी स्थिति को समझते हुए उसके पास आकर कहा, पुत्र, विधि का विधान कोई नहीं टाल सकता, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि हम निराश हो जाएं। हर कठिनाई के पीछे एक शिक्षा होती है। विजय ने संत की ओर देखा और कहा, पर मैं क्या कर सकता हूँ? सब कुछ मेरे हाथ से निकल गया है। संत ने मुस्कुराते हुए कहा, जो होना है वह होकर रहेगा, लेकिन यह तुम्हारे ऊपर है कि तुम कैसे प्रतिक्रिया करते हो। कुछ घटनाएं हमारे नियंत्रण में नहीं होती, लेकिन हम अपने दृष्टिकोण को बदल सकते हैं। संत ने विजय को एक कहानी सुनाई। एक बार एक किसान ने बहुत मेहनत से अपने खेत में बीज बोए, लेकिन कुछ समय बाद बेमौसम बारिश ने उसकी फसलें नष्ट कर दी। किसान ने अपना सारा ध्यान अपनी नष्ट फसल पर लगा दिया और वह दुखी हो गया। लेकिन उसके पड़ोस में एक और किसान था जिसने वही किया, लेकिन जब उसकी फसलें नष्ट हुईं तो उसने नकारात्मकता से बचते हुए फिर से बीज बो दिए और धीरे धीरे उसकी स्थिति सुधर गई। उसने विधि के विधान को समझ लिया था, जो होना है वह होकर रहेगा, लेकिन हमारी मेहनत और इच्छा शक्ति हमें आगे बढ़ने का रास्ता दिखाती है। विजय को संत की बातों में गहरा अर्थ दिखाई दिया। विजय ने संत की बातों को अपने जीवन में लागू करने का निश्चय किया। उसने अपनी बर्बादी को स्वीकार किया और खुद को फिर से खड़ा करने का संकल्प लिया। उसने अपनी किस्मत पर दोष देना बंद कर दिया और नई फसलें उगाने की तैयारी शुरू कर दी। धीरे धीरे समय बीता और विजय ने महसूस किया कि संत की बातें कितनी सही थीं।
उसने समझा कि जीवन में जो घटनाएँ हमारे नियंत्रण से बाहर होती हैं, वे हमें टूटने के लिए नहीं, बल्कि सीखने के लिए आती हैं। अब विजय अपनी किस्मत को कोसने के बजाय हर स्थिति में अपनी मेहनत और सकारात्मक दृष्टिकोण को प्राथमिकता देता है। कुछ महीने बाद विजय के खेत में फिर से लहलहाती फसलें तैयार थीं। उसकी कड़ी मेहनत रंग लाई और उसकी स्थिति फिर से सुधर गई। अब वह पहले की तरह निराश नहीं होता, क्योंकि उसने जान लिया था कि हर कठिनाई के बाद उजाला आता है। संत की बातें उसके मन में गहराई से बैठ गई थीं। उसने समझ लिया कि विधि का विधान अटल है, लेकिन हम अपने दृष्टिकोण और कर्मों से उसे संभाल सकते हैं। विजय अब न केवल खुद के लिए बल्कि अपने गांव के लोगों के लिए भी प्रेरणा बन चुका था। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि विधि का विधान कोई नहीं टाल सकता, लेकिन हम अपनी प्रतिक्रिया और दृष्टिकोण को बदलकर किसी भी परिस्थिति का सामना कर सकते हैं। विजय ने यह सिखाया कि हर मुश्किल हमें कुछ न कुछ सिखाने के लिए आती है और उसे सकारात्मक रूप में लेकर हम अपने जीवन को बेहतर बना सकते हैं।